ये समझ की किसी भी इंसान को एक अप्रतिष्टित स्थान में नहीं रहना चाहिए, ये संस्कृती में गहरी समाई हुई है, क्यूंकि ये ऐसा ही है कि अगर आप धर्ती में कोई पौधा लगाते हैं, और वो धर्ती अच्छी है, तब ही फल और फूल निकलेंगे, जिस धर्ती में वो पेड लगा हुआ है, अगर वो समरिध नहीं है, जीवन को थामे रखने के काबिल नहीं है, तो फूल और फल नहीं आएंगे, अगर वे आते भी हैं, तो बहुत कम होंगे, पौधा कभी भी पूरी तरह से विक्सित नहीं होगा, उस पौधे में कभी भी प इन पहलिओं को हमने हमेशा बहुत ज्यादा जरूरी माना है, आप जो खाते हैं, आप जो काम करते हैं, सिर्फ वही महत्वपूर्ण नहीं है, आप किस तरह के स्थान में रहते हैं, ये भी पूर्व के देशों में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसलिए लोग और दयालू होते तो वे पूरे शहर को प्राण प्रतिष्टित करते वे शहर में कई जगे ऐसी बनाते जिससे की पूरा शहर प्रतिष्टित हो जाता वे चाहते थे कि सभी प्राण प्रतिष्टित स्थानों में रहें चाहें लोग सड़क पर चलते हों या बिजनस करते हों ज उन सभी को लगातार प्राण प्रतिष्टित स्थान में रहना चाहिए। क्यूंकि अगर आप बहतर मनुश्यों की पीडियां पैदा करना चाहते हैं, तो आपको ऐसे स्थान की जरूरत है, नहीं तो बस सईयोग से, या अपने खुद के दम पर कोई कुछ बन सकता है, पर आप शांदार लोगों की पीड़ी नहीं पैदा कर पाएंगे। इस संस्कृति ने ग्यान का भंडार पैदा किया है, आत्मग्यानियों का एक सहलाब, हर पीड़ी में ऐसा हुआ है, सिर्फ इसलिए कि उन्होंने ऐसे कुछ पहलूं का ध्यान रखा। इस ग्रह पर किसी भी दूसरी जगा, लोगों की किसी भी पीड़ी ने ग्यान की ऐसी उंचाईयों को नहीं छुआ, जैसा कि इस संस्कृति ने छुआ। पर पिछले कुछ सौ सालों में सब बिखर गया। पिछले आट सौ से नौ सौ सालों में ये बुरी तरह तूट गया। क्यूंकि बहरी हमले हुए और लोग अपनी जमीने छोड़ कर चले गए। और भी बहुत सी चीजें हुई। आप महान बुद्धी वाले मनुश्य, बहुत महान उर्जा वाले मनुश्य पैदा कर सकते हैं। ऐसे लोग जिनमें असाधारण उर्जा बोध और बुद्धी और शमता हो। अगर आप प्रतिष्टित स्थानों का बड़े स्थर पर निर्मान करते हैं। बड़े प्रतिष्टित स्थान जहां लोगों की पूरी पीड़ी वैसी उर्जा और स्थान के संपर्क में रह पाए। ये सौभाग्य लगभग हर परिवार को हासिल था। क्यूंकि अपने घरों में प्रवेश करने से पहले वे ऐसा करते थे। समय समय पर अपने घर को प्रतिष्टित करने के लिए वे कुछ करते थे। ये लगभग हर घर में होता था। हर घर में कम से कम साल में एक बार जरूरी अनुषठान और प्रक्रियाएं आयोजित होती थी। इसलिए कि घर का स्थान प्रतिष्टित हो। ये एक बुन्यादी समझ थी या बलकि एक जरूरी समझ थी कि एक मनुष्य को पूरी शमता तक विक्सित करने के लिए एक मददगार महौल कैसे पैदा किया जाए झाल झाल